सभी भक्तों को श्री शिवाय नमस्तुभ्यम, हर हर महादेव। जैसा कि आप जानते हैं कि सोमवार की जो अष्टमी होती है वो साल में केवल दो या तीन ही आती है। तो इस जून सोमवार की अष्टमी पड़ रही है जो कि 26 जून को पड़ रही है। तो सोमवार की अष्टमी के दो उपाय जो कि संतान प्राप्ति के लिए है वही मैं आपको बता रहा हूँ। उपाय जल्दी इसलिए बता रहा हूँ क्योंकि जो पारिजात के पुष्प वाला उपाय है उसमें समय लगता है। तो अभी से यदि आप इस उपाय की प्रक्रिया शुरू कर देंगे तो 26 जून को पारिजात के पुष्प वाला उपाय कर पाएंगे। तो सबसे पहला जो उपाय है वो है खीर वाला उपाय। तो उसमें आपको क्या करना है, सोमवार की अष्टमी के दिन खीर का भोजन बनाना है। खीर आप कोई सी भी बना सकते हैं, वो चावल की खीर हो या फिर साबूदाने की खीर हो या फिर किसी और भी वस्तु की खीर हो, आप खीर कोई सी भी बना सकते हैं। अब क्या करना है, शाम के समय प्रदोष काल में, प्रदोष काल कौन सा होता है, जब सूर्यास्त सूर्यास्त होने वाला होता है। तो जिस समय सूर्यास्त हो रहा होता है उसके 45 मिनट पहले और 45 मिनट बाद का जो समय होता है वो प्रदोष काल कहलाता है, जो कुल डेढ़ घंटे का समय होता है। तो अब आपको क्या करना है, बेलपत्री के वृक्ष के नीचे एक ब्राह्मण और एक ब्राह्मणी को बिठाना है। ब्राह्मणी की गोद में उसके बच्चे को भी बिठाना है। और जो आपने खीर बनाई है उस खीर का भोग पहले तो आप बेलपत्री के वृक्ष के नीचे लगा दीजिए और एक लंबी बाती का घी का दीप, लंबी बाती का घी का दीप प्रज्वलित कर दीजिए संतान प्राप्ति की मनोकामना से। अब ब्राह्मण और ब्राह्मणी को बिठाइए बेलपत्री के वृक्ष के नीचे, ब्राह्मणी की गोद में उसका बच्चा भी बैठा हुआ हो और जो खीर आपने बनाई है उसका भोजन उस ब्राह्मणी को करा दीजिए। केवल ब्राह्मणी को आपको भोजन कराना है, ब्राह्मण को नहीं। और उसका बच्चा भी खा ले खीर तो अच्छी बात है। और उसमें से थोड़ा सा अपना झूठा खीर वो उसी पात्र में छोड़ दे। और जिस महिला के संतान नहीं हो रही है वही महिला उसी समय पर जब ब्राह्मणी खीर खा के उठ जाए तो बेलपत्री के वृक्ष के नीचे ही बैठकर वही झूठी खीर जिस महिला की संतान नहीं हो रही वह खा ले। तीन महीने के अंदर निश्चित रूप से उसका गर्भ ठहरेगा और उसको संतान की प्राप्ति होगी। अब हम चलते हैं अगले उपाय की तरफ। तो अगला जो उपाय है वो है पारिजात के पुष्प वाला उपाय। पारिजात का जो पुष्प होता है वो सब थोड़ा सा सफ़ेद कलर और बीच में से केसरिया कलर का होता है। तो जो पारिजात का पुष्प है उसके पीछे वाली जो डंडी है, जैसे कि मान लीजिए ये पारिजात का पुष्प हो तो इसकी जो पीछे वाली डंडी है तो आपको तीस या चालीस पारिजात के पुष्प की जो पीछे की डंडी है उनको तोड़ लेना है। तोड़कर उनको सुखा लेना है। सुखा कर क्या करना है आपको, सुखा लीजिए। और सुखाना सुखाना कैसे है आपको, घर के अंदर सुखाना है, धूप में नहीं सुखाना उनको।
धूप में नहीं सुखाना, घर के अंदर सुखाना है। जब वो सूख जाए तो किसी मिक्सी में पीस लीजिए और पीस के उनका बारीक बुरादा बना लीजिए। जैसे आप उसमें पानी मिलाएंगे तो वो चंदन की तरह हो जाएगा। तो पारिजात के पुष्प की तीस या चालीस पीछे की डंडी तोड़कर उसका बुरादा बना लीजिए सुखाकर, और फिर आपको एक पारिजात का पुष्प लेना है। सोमवार की अष्टमी के दिन इस उपाय को करना है। सबसे पहले तो आपको शिव, शिवलिंग के सम्मुख में बैठना है, भोले बाबा से संतान प्राप्ति की मनोकामना करनी है और उसके बाद में ये जो पारिजात का पुष्प है तो जो फूल वाला मुख है ये जो है ये आपको अपनी तरफ रखना है और जो डंडी वाला भाग है वो शिवलिंग की तरफ रखना है। संतान प्राप्ति की कामना बोलिए और समर्पित करना है आपको अशोक सुंदरी वाले स्थान पर। जो शिवलिंग में अशोक सुंदरी का स्थान होता है वहाँ पर आपको ये पारिजात का पुष्प समर्पित कर देना है। उसके बाद इसी पुष्प को उठा लेना है। उठाने के बाद ये जो शिवलिंग में माता पार्वती का स्थान होता है, माता पार्वती का हस्तकमल होता है जिस पर शिवलिंग विराजमान है, वहाँ पर आपको वही फूल समर्पित करना है जो आपने अशोक सुंदरी वाले स्थान से उठाया है। अब उसको जब आप समर्पित करोगे तो जो डंडी वाला भाग है वो आपको अपनी तरफ रखना है और जो पुष्प वाला भाग है वो आपको शिवलिंग की तरफ कर देना है। फिर ये पुष्प रखने के बाद भोलेनाथ से संतान प्राप्ति की कामना कीजिए। उसके बाद फिर से इस पुष्प को उठाना है। अब उठाकर शिवलिंग के ऊपर ये पुष्प समर्पित करना है। पुष्प समर्पित करते समय जो डंडी वाला भाग है वो आपको आपके विपरीत में रखना है और जो फूल वाला भाग है वो आपको इसको आपके सम्मुख में रखना है। ये पारिजात का पुष्प नहीं है, पर आपको समझाने के लिए मैं आंकड़े का पुष्प इस्तेमाल कर रहा हूँ, लेकिन पारिजात का पुष्प भी बिल्कुल ऐसा ही होता है। तो आपको इसी प्रकार से उसको समर्पित कर देना है। जब आप ये फूल समर्पित कर दे तो फिर समर्पित करने के बाद में आपकी मनोकामना बोलिए संतान प्राप्ति की, और जो आपने चंदन बनाया था, जो डंडियों को सुखाकर पीस कर चंदन बनाया था, उसमें थोड़ा सा पानी मिलाकर भोलेनाथ के शिवलिंग पर त्रिपुंड का निर्माण कर दीजिए। और यदि चंदन अतिरिक्त बन जाए तो आप प्रतिदिन पूजा करने जाते हो, जल चढ़ाने जाते हो, तो प्रतिदिन जब तक वो चंदन समाप्त ना हो जाए उसका त्रिपुंड शिवलिंग पर बनाते रहिए, संतान प्राप्ति की कामना करते रहिए। निश्चित रूप से आपको संतान की प्राप्ति अवश्य ही होगी। सोमवार की अष्टमी के दिन इन उपायों को कीजिए। भोलेनाथ की कृपा रही तो आपकी गोद में जल्दी से एक बच्चा खेलेगा। इन दोनों उपायों को कीजिए। पारिजात के पुष्प को अभी ही ढूंढ कर रख लीजिए और इसकी डंडी को तोड़कर अभी सुखाना प्रारंभ कर दीजिए, ताकि अष्टमी आने तक वो डंडी सूख जाए और आप उसका चंदन बना सके। सभी भक्तों को श्री शिवाय नमस्तुभ्याम। हर हर महादेव।